Betonin AST syp इसके अंदर लसाइन, zinc और multivitamins इस तरीके की चीजें दी होंगी। इस सिरप का इस्तेमाल zinc की कमी को पूरा करने के लिए और multivitamins की कमी को पूरा करने के लिए इस्तेमाल में लाते हैं। या फिर इस तरीके के लोग जिनको यानी थकावट, चक्कर आना, कमजोरी महसूस होती है, तो इन सभी कंडीशन में हम Betonin AST syp को इस्तेमाल करते हैं। ब्रांड की बात करें तो Abbott जो कंपनी है इस सिरप को बनाती है। मार्केट रेट की बात करें तो एक सौ छियालीस रुपए में आपको ये सिरप मिल जाएगी। स्वस्थ व्यक्ति भी इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिनको किसी भी तरीके की प्रॉब्लम नहीं है उस कंडीशन में भी हम इस सिरप को यूज कर सकते हैं सुबह शाम। अगला जो सिरप है वो बच्चों के लिए है, उसका नाम Alerid syp. तो इसके अंदर सिट्रजाइन इंग्रेडिएंट्स के तौर पर दिया होगा, तो सिट्रजाइन इसमें फाइव एम जी के तौर पर दिया है। यानी यह जो सिरप है बच्चों में अगर एलर्जी की समस्या है, जैसे आंख में पानी आना, आंख में खुजली की समस्या, बच्चे को बच्चे को फीवर, कफ या फिर पित्ती की समस्या है, या फिर नाक का बहना, इस तरीके की कंडीशन के कंडीशन में हम बच्चे को यह सिरप देते हैं। सिट्रजाइन इसमें फाइव एम जी के तौर पर दिया होगा। आ, किस तरीके से इस सिरप को देना है ये आपको मेडिकल स्टोर वाला बता देगा। तो अगला जो ड्रॉप है उसका नाम है Betaglow drop. तो Betaglow drop के अंदर बीटामिथासोन सोडियम फॉस्फेट 0.5 mg के तौर पर दिया हुआ है। बत्तीस रुपए में ये ड्रॉप आपको मेडिकल स्टोर पर आसा, आसानी से मिल जाएगी। ब्रांड की बात करें तो aglomax जो कंपनी है सिरप को बनाती है। इस सिरप की वर्किंग की बात करें तो बच्चे में अगर एलर्जी जैसे दमा, गठिया, चर्म रोग, इन्फ्लामेटरी डिसीज की समस्या, आंख में सूजन, पलकों में सूजन की समस्या, एक्जिमा, डर्मेटाइटिस, इन्फ्लामेटरी डिसीज, इस तरीके की प्रॉब्लम है, तो इन सभी कंडीशन में हम बच्चे को बीटा ग्लो जो ड्रॉप है उसको दे सकते हैं। अन्य दूसरे कई बीमारी में भी हम बीटामिथासोन सोडियम फास्फेट को इस्तेमाल करते हैं। तो किस तरीके से जो डोज देना है वो आप मेडिकल स्टोर पर जाएंगे तो वो बता देगा। तो बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।